इसकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम इसकी बिल्ड क्वालिटी। ये खड़ी है आपके सामने R one five version four और इतना ज़्यादा पैसा खर्च करने के बाद मुझे जो प्रॉब्लम आई वो आई इसके पैनल के साथ। यार कंपनी ने इसमें जो स्टॉक पैनल दिए थे ना, उसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ज़्यादा गंदी बनाई हुई थी, बट कंपनी ने इस चीज़ को समझा और उसकी क्वालिटी इंप्रूव की और नए पैनल मार्केट में अवेलेबल करा दिए। जब भी इसे राइड करने के लिए हम इसके ऊपर बैठ रहे थे तो उसमें हमारे इस साइड भी पैर हमारा टच हो रहा था और इस साइड भी टच हो रहा था, और इनकी बिल्ड क्वालिटी इतनी हल्की थी कि पैर टच होने से ही ये टूट जा रहे थे। और इसके टूटने का दूसरा रीजन इसका पिलियन। पिलियन जब इस पर बैठा होता था ना, उसका बैक इससे टच हो रहा था और ये उससे भी टूट रहे थे। मेरे भी ये दोनों ही पैनल टूट गए थे और मैंने इनको नया डलवाया। ये मुझे पड़े हैं सत्रह सौ रुपये पर पैनल। मुझे छत्तीस सौ रुपये टोटल खर्चा आया इंस्टॉलेशन के साथ।